हेलो एवरीवन, मैं देवेश देवांगन आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत करता हूं। हम लोग circle को लेकर चल रहे हैं, उसी को आगे बढ़ाएंगे। उसी कड़ी में फिर मैं एक नया पार्ट लेके आया हूं। इसमें कुछ और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेके आया हूं। आपको इस पार्ट को ध्यान से देखना चाहिए और ध्यान से समझना चाहिए, क्योंकि इसमें जो प्रश्न आए हैं फिर वैसे ही बहुत सारे एग्जाम्स में आ चुके हैं, क्योंकि मैं एग्जाम से ही क्वेश्चंस को उठा रहा हूं, अलग अलग बुक से उठा रहा हूं। तो चलिए देखते हैं। एक साइकिल के पहिए को 5000 बार घुमाने से 11 किलोमीटर की दूरी तय करता है, तो पहिए की त्रिज्या क्या होगी? On 5000 rounds of the wheels of a bicycle, it covers the distance of 11 kilometer. Then what will be the radius of the wheel? देखो, ऐसा क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है और कई बार एग्जाम में आ चुका है। कई बार कहने के मतलब किसी एक एग्जाम की बात नहीं कहता हूं मैं, ज्यादातर एग्जाम में जैसे क्वेश्चन आते हैं वैसी बात कहता हूं। नहीं तो सर आप तो हर क्वेश्चन को कई बार कई बार कई बार कहते हो। ठीक है, चलिए देखते हैं। ऐसी स्थिति में क्या होगा, उसका जो सरकमफरेंस होगा उसके बाद हम लोग 5000 टाइम्स कर देते हैं तो वो 11 किलोमीटर के बराबर होगा सरकमफरेंस। ठीक है, 2 पाई आर, उसको कितना टाइम्स करेंगे, ये जो 2 पाई आर है इसको 5000 गुना कर देते हैं, या सामने भी गुणा कर सकते हो आप चाहो तो ये कितना होगा, 11 किलोमीटर होगा। ठीक है, तो इसके हिसाब से हम लोग पहले देखते हैं 11 किलोमीटर को पहले किसमें चेंज कर लें। 11 किलोमीटर की बात कर रहे हैं, ये हो जाएगा 11,000 मीटर, तो मैं यहाँ पे 11,000 रख रहा हूं। ठीक है, क्योंकि ठीक है जैसा भी हो, साइकिल का जो वो है पहिया है उसका जो हम लोग को क्या आने वाला है, रेडियस आने वाला है, उसको एटलीस्ट हम लोग मीटर में निकालें, किलोमीटर में तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। ठीक है ना। देखो यहां से 3030 कैंसिल, और कुछ सोचने की जरूरत नहीं पड़ी। देखो 2 into 22 by 7 into r is equal to ये 5 बाई 11 बाई 5 ऐसा कर सकते हैं। चलिए इधर उसको ट्रांसफर कर दिए है ना, और ये कैंसिल हो गया 11 2 जा, ऐसा कैंसिल कर लिया हम लोग को। यहां से r equal to देखो क्या आ जाएगा, ये 7 ऊपर चला गया, नीचे क्या बच गया 2 इंटू 2 इंटू 5, यही बस बचा हुआ है और कुछ नहीं बचा हुआ है। ठीक है, ये 7 बाई क्या हो जाएगा, ये देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 10 दूनी 20, 7 बाई 20, ये एक बार और आया था ऐसे ही, ये 0.35 के बराबर होता है, और ये मीटर में लेके चल रहे थे तो ये भी मीटर हो जाएगा। उस साइकिल में जो व्हील लगा है उसका रेडियस आ जाएगा 0.35 मीटर। ये सेंटीमीटर में पूछता तो 35 सेंटीमीटर ऐसा लेती। तो ये बहुत आसान था। ऐसा क्वेश्चन मान लो ये सेंटीमीटर में है तो मैं लिख देता हूं 35 सेंटीमीटर, जिसमें भी पूछे ऐसा क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए, ये अच्छे क्वेश्चन में से एक है। नेक्स्ट देखें, चलो देखते हैं, ऐसा ही है। एक कार का पहिया जिसकी त्रिज्या 1 फुट है, 7 चक्कर में कितनी दूरी तय करता है। अभी उल्टा पूछ दिया, वो पहले दूरी दे दिया था।
अब देखो, the wheels of the car of the radius 1 foot covers a distance in 7 cycle, ये दिया हुआ है, मतलब डैश करके छोड़ा हुआ है, तो क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो देखो 7 साइकिल की बात कर रहा है और मैं बोला हूं ऐसे में हमेशा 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 परिधि या सरकमफ्रेंस का फार्मूला यूज होगा, ठीक है। तो 7 चक्कर की बात कर रहा है और ये 2 पाई आर, यही वो डिस्टेंस होगा जो वो 7 चक्कर में पूरा करेगा। 7 into 2 into 22 upon 7 into radius, radius कितना दिया हुआ है यहाँ पे, 1 फुट दिया हुआ है, ठीक, यहाँ पे 1 लिख लिया, ठीक है। यहां से ये कैंसिल हो गया, ये आ गया 44, ये आ जाएगा फीट, 44 फीट, क्योंकि फुट क्या है, सिंगुलर है, फीट प्लूरल है, ठीक है। इसके हिसाब से कितना आ गया 44 फीट। इसमें ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया था भाई, ये मैं अपने मन से फुट फीट में नहीं लिया हूं, एग्जाम में ऐसा ही ये आया हुआ था, ठीक है। अभी नेक्स्ट बना के देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, एक साइकिल के पहिए का व्यास 28 मीटर है, 28 मीटर है, 66 किलोमीटर चलने पर यह कितना चक्कर लगाई। देखो कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस आ रहे हैं यहाँ पे। The diameter of the wheels of a cycle is, bicycle के साइकिल जो भी बोलो, 28 मीटर, ठीक है। साइकिल के पहिए का व्यास 28, देखो बहुत बड़ा है, वैसे क्वेश्चन जो भी दिया हुआ हो ऐसा तो नहीं हो सकता, लेकिन क्वेश्चन तो दिया हुआ है, ठीक है। How many revolution will it take to run 66 kilometre, मतलब 66 किलोमीटर चलने में वो कितना राउंड लेगा, ठीक है। देखो 66 किलोमीटर, वैसे तो साइकिल का पहिया 28 मीटर का नहीं हो सकता, लेकिन चलिए ठीक है, जैसे भी क्वेश्चन में दिया हो उसके अकॉर्डिंग हम लोग, है ना। चलिए देखते हैं, फिर यहाँ पे हम लोग सरकमफ्रेंस का फार्मूला यूज करेंगे, ठीक है। सरकमफ्रेंस का फार्मूला यूज करेंगे, ये 2 पाई आर यही होता है। और यहाँ पे क्या दिया हुआ है, वहां उसका क्या दिया हुआ है, 28 मीटर उसका डायमीटर दिया हुआ है, और डिस्टेंस कितना कवर कर रहा है ये 66 किलोमीटर, 66 किलोमीटर कवर कर रहा है, तो मैं उसको 66,000 मीटर लिख सकता हूं, ठीक है। कितना राउंड चल रहा है मेरे को नहीं पता है, एन ले लूं क्या, यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा n into 2 pi are, कितना राउंड चल रहा है मेरे को नहीं पता, यहाँ पे निकालना है कि कितना चक्कर वो लगाएगी, तो एन ले लिया वहां पे, ठीक है, एन इसको फिर into 2 into 22 upon 7, radius दिया हुआ है यहाँ पे, देखो 28 मीटर क्या है उसका डायमीटर है, तो 28 बाई 2 हो जाएगा रेडियस। ये 66,000 एज it is हम लोग रहने देते हैं, ठीक है। इसको कैलकुलेट करते हैं, एन का वैल्यू यही नंबर ऑफ राउंड्स है, ठीक है, 66,000 into 7 into 2 divided by 2 into 22 into 28, ठीक है। यहां से डायरेक्ट आप कैंसिल कर सकते थे, लेकिन मैं सबको नीचे लेके आ गया हूं, ठीक है। ये 4 जा 4 टाइम्स कैंसिल हो गया, ये 11 2 जा एंड 11 6 जा, ये आ गया, ऐसा आ गया, ये 6000 आ गया, ठीक है। और कितना और कैंसिल हो गया कि ये देखो 4 दूनी 8, और उसके पहाड़े में आते हैं क्या, नहीं आता है, पहले तो ऐसे ही कैंसिल कर लेते हैं। चलो ये ऐसा हो जाएगा 3000, तो 3000 डिवाइडेड बाई 4, ठीक है, 3000 डिवाइडेड बाय 4, ये आता है 750। कितना आ जाएगा ये 750। इसका मतलब वो जो है 66 किलोमीटर, 66 किलोमीटर चलने में कितना राउंड लेगा, कितना राउंड लेगा, 750 राउंड लेगा। इसमें हमने दो चेंजेस किया, एक किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया क्योंकि जो उसका डायमीटर है वो किसमें दिया हुआ है, मीटर में दिया हुआ है, तो दोनों हमको जो यूनिट है उसको सेम रखना पड़ेगा, ठीक है। एक कारण देखो इसमें ऑप्शन भी दिया हुआ है 15, 150, 175, 750, ये हमारा आंसर आ गया। बहुत इजी क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आता है। देखो जो भी कितना चक्कर लगाता है, कितने चक्कर लगाने पड़ेंगे, रेडियस क्या होगा, कितना डिस्टेंस कवर करेगा, ये तीन प्रकार के क्वेश्चन इसमें आते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, कुछ ऐसा ही है। देखो, उस रस्सी की लंबाई जिससे एक गाय खूंटे से बांधने पर 9856 मीटर स्क्वायर के क्षेत्रफल में घूम सके। एक खूंटा है, ठीक है, ठीक पोल है, उसमें गाय को बांधे हुए हैं, तो वो ऐसा क्या है, सब तरफ से घूम सकता है, तो कितना एरिया वो घूम सकता है, तो वो एरिया क्या रहेगा, सर्कुलर रहेगा, क्योंकि वो जो रोप की लंबाई है वो सब तरफ घूमने से क्या है, बराबर है, तो वो सर्कुलर एरिया रहेगा। ऐसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है ना। चलिए देखते हैं, और मैं वैसे ही क्वेश्चन को छांट के बाहर निकाला हुआ हूं जो ज्यादातर एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इसका एरिया हमको निकालना है कुल मिला के, तो ये पाई आर स्क्वायर क्या क्या दिया है यहाँ पे, 9856, ये मीटर स्क्वायर है, मीटर में दिया हुआ है, उतना एरिया को घूम सकता है, तो उसका हमको रस्सी की लंबाई निकालनी है, ठीक है। तो 22/7, ये आर स्क्वायर, ये 9856, ये ऐसा हो गया। R square is equal to 9856 into 7 divided by 22, always divisible by 11 रहता है, जो भी ऐसा रहता है जनरली, एक आध दो नहीं होता है तो बात अलग है। करके देखते हैं, यही नहीं हुआ तो 11 2 जा 11, यहाँ पे 8 जा, फिर कितना बच जाएगा ये 105, तो 11 9 जा, फिर 6, देखो कैंसिल हो गया, 11 6 जा, ठीक है। और इसको कैंसिल कर सकते हैं क्या, ठीक है, और कैंसिल कर लेते हैं। Are square is equal to ये 2 टाइम 4 टाइम्स, फिर अगेन 4 टाइम्स 8 टाइम्स इंटू 7, ये ऐसा आ गया R square is equal to. अब इसको हम लोग 7 से डिवाइड कर लेते हैं क्योंकि स्क्वायर रूट लेने में फिर आसानी होगी। 7 से डिवाइड करने का फायदा देखना फिर कैसे हो जाएगा, ये 448 है डिवाइडेड बाय मैं 7 कर रहा हूँ, ठीक है, 6 7 42 होता है क्या, ये 42 और ये 2, और 7 4 28, ये देखो कितना मजा आया। देखो कैसे करेंगे इसको, 64 इंटू 7 इंटू 7, ये आर स्क्वायर का वैल्यू है, ठीक है। तो आर क्या हो जाएगा, यहां से इसका रूट आ जाएगा 8, 8 8 64 होता है क्या, इसका रूट आएगा 7, तो रेडियस आएगा 56। ये मीटर में लेके चल रहे हैं क्या, तो ये मीटर।
स्मार्टली कैलकुलेट करना है, आप इसको पूरा मल्टीप्लाई कर दोगे उसका स्क्वायर रूट लोगे तो कितना समय लगेगा, है ना। मैं जनरली पेयर बनाने की कोशिश करता हूं, पेयर बन गया तो इसका रूट निकल के सामने आ जाएगा। मैं आंसर मैच कर लूं क्या, ये देखो आया हुआ है 56 मीटर, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी एक अच्छे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन में था। मैंने क्यों यहाँ पे डिवाइड किया आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैं पेयर बनाना चाह रहा था 7 का, 7 का पेयर बन गया तो वो बाहर निकल के सामने आ गया। ठीक है, अभी और क्वेश्चन बना के देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी वृत्त की परिधि 30 बाई पाई है तो वृत्त का व्यास क्या होगा? If the perimeter of the circle is 30 by pi, then find the diameter of the circle. देखो ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है, इसमें कुछ नहीं है। ठीक है, सर्कमफरेंस दिया हुआ है, ठीक है, तो पेरीमीटर यहां पे लिखा हुआ है सर्कमफरेंस, उसको circle के लैंग्वेज में सर्कमफरेंस बोलेंगे। ठीक है, चलिए देखिए यहां पे 2 pi r is equal to 30 by pi ये दिया हुआ है, यही दिया हुआ है। हमको क्या निकालना है, उसका डायमीटर निकालना है, डायमीटर निकालना है। देखो कैसे करेंगे इसको, इसको इधर ट्रांसफर कर लें क्या, ठीक है, 2 इंटू पाई स्क्वायर are, ये आएगा 30, ये पाई स्क्वायर हो गया, पाई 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 स्क्वायर हो जाता है। ठीक है, अभी देखो ये क्या में है, 2r is equal to 30 by pi square, यही हो जाएगा, 2r is equal to 30 by pi square हो जाएगा। और 2r किसके बराबर होता है, रेडियस का डबल किसके बराबर होता है, डायमीटर के बराबर होता है। तो डायमीटर is equal to क्या हो जाएगा, 30 बाई पाई स्क्वायर, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। उस क्वेश्चन में ऑप्शन ऐसे ही था, देखो यहाँ पे भी मैं ऑप्शन लेके आया हुआ हूँ, 60 pi, 15 by pi, 30 by pi square, 30 pi by 30। तो इसका डायमीटर क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है 30 बाई पाई स्क्वायर, इसका आंसर हो जाएगा। डायमीटर की बात कर रहा है ना, यदि रेडियस पूछता, यदि वो रेडियस पूछता, चलो रेडियस पूछता तो क्या कर लेते हैं हम उसको डिवाइड कर लेते हैं यहां से। ठीक है, तो क्या आ जाता है ये 15 बाई पाई स्क्वायर, जो भी पूछता। लेकिन देखो ऑप्शन में दोनों दिखाई दे रहा है, हमको डायमीटर पूछा हुआ है तो हमारा आंसर ये होगा। यदि पूछता तो ऐसा लगाते ना। ठीक है, चलिए ये एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन में से एक था। ऐसा क्वेश्चन बहुत कम जगह दिखाई देता है, सिर्फ एग्जाम में दिखाई देता है और वो नहीं बनता है। ठीक है, नेक्स्ट देखें, 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त में एक चाप वृत्त के केंद्र पर 108 डिग्री का कोण अंतरित करता है, चाप की लंबाई कितनी है? तो बहुत आसान है, हम लोग पहले दूसरे जो लेसन है उसमें देख चुके हैं circle के। In a circle of radius 21 centimetre, an arc subtended an angle of 108 degree at the center of this circle. The length of arc is, मतलब सीधा सीधा फार्मूला लगाना है लेंथ ऑफ आर्क का।
अब यहां पे आके ऐसा मत बोलना कि लेंथ ऑफ आर्क का फार्मूला पता नहीं है करके, ठीक है। लेंथ ऑफ आर्क क्या हो जाएगा, ये 2 pi r into theta by 360, यही हो जाता है थीटा बाई 360। ये 22/7, रेडियस यहाँ पे कितना दिया हुआ है, 21 सेंटीमीटर, ये 21, ये कैंसिल कर दिया 180 टाइम्स, यहां से 108 और ये आ गया 180, इसको मैं कैंसिल कर लिया, ठीक है। इसको कैंसिल कर लिया, 7 दिया 21 होता है, ठीक। और ये इससे कैंसिल हो जाएगा 60 टाइम, 22 इंटू 108 अपॉन ये 60। फिर ये यहां से क्या हो जाएगा, ये देखो 22 इंटू 108 और ये कैंसिल हो जाएगा कितना टाइम, 60 टाइम्स। उसके बाद 12 पंचे 60, 12 निया 108, ऐसा कर सकते हैं क्या, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं, 12 पंचे 60, 12 निया 108। उसके बाद 22 इंटू 9 डिवाइडेड बाई 5, ये ऐसा आ गया, ठीक। क्यों क्या मैं 60 टाइम्स कैंसिल क्यों, गलती तो नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, 12 निया 108, ठीक। इसके बाद आगे चलते हैं, इसको सॉल्व करेंगे। 22 इंटू 9 है, 9 दूनी 18, 9 दूनी 18 1 19, ठीक। और ये डिवाइडेड बाई 5 है, यहीं पे डिवाइड करता हूँ मैं, 5 तिया 15, 4 8, 5 निया 45। मैं हिंदी में टेबल पढ़ता हूँ, कंफ्यूज ना हो आप लोग, ठीक है। यहाँ से आ गया 3 0 5 6 का टी, ठीक। 39 पॉइंट क्या आ जाएगा ये 6, 39.6 इसका क्या आ जाएगा, हम लोग लेंथ ऑफ आर्क लेके चल रहे हैं सेंटीमीटर, ये इसका आंसर हो जाएगा। बहुत आसान है, इसमें तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन को ऐसे बना सकते हैं। अभी मेरे पास और कोई क्वेश्चन है उसको ध्यान से देखना है, ये अगला वाला क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी वृत्त की परिधि 100% बढ़ा दी जाए तो उसके क्षेत्रफल में क्या वृद्धि होगी। If the circumference of the circle is increased by 100% then the area will be increased by, then area कितना बढ़ जाएगा, कितना बढ़ जाएगा बोल रहा है, 100% बढ़ जाएगा, 200% बढ़ जाएगा, 225%, 300%। इसको समझना है, जहां तक मैं समझ पाया हूं वैसे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। देखो ऐसा मान के चलो ये 2 पाई आर है, 2 पाई आर है, यही है उसका सरकमफ्रेंस, सरकमफ्रेंस है। 100% बढ़ जाना, 100% बढ़ जाने का मतलब यह है कि डबल हो गया, वो सीधा सीधा डबल हो गया। 100% बढ़ जाना मतलब डबल हो गया, मतलब ये क्या हो गया, 4 पाई आर हो गया। क्या हो गया वो, 4 पाई आर हो गया, ठीक है। मैं इसको बढ़ा के लिखा हुआ, इक्वल टू नहीं लगाया हुआ, 4 पाई आर हो गया। इसको क्या लिख सकते हैं, 2 पाई आर के जगह मैं यहां पे 2r ऐसा लिख सकता हूं।
ठीक है, 2r ऐसा लिख सकता हूं, मतलब रेडियस क्या हो गया, डबल हो गया, रेडियस सीधा सीधा डबल हो गया। तो उसके एरिया में क्या परिवर्तन आएगा, तो देखो पहले एरिया ऐसा रहता है पाई आर स्क्वायर, ऐसे रहता है एरिया। अब जो है ये डबल हो रहा है रेडियस, तो पाई 2r का होल स्क्वायर ये ऐसा हो जाएगा, क्योंकि डबल हो रहा है। देखो यहां पे डबल हुआ, यहां पे डबल किया, क्या हो जाएगा ये 4 पाई आर स्क्वायर, ये ऐसा हो जाएगा। इसका मतलब जो एक था वो 4 गुना हो गया, एक से वो कितना गुना हो गया, 4 गुना हो गया, एक से वो 4 गुना हो गया, एक से वो 4 गुना, कितना बढ़ गया, कितना बढ़ गया, देखो 4 - 1 3, इतना ये बढ़ गया, यानी कि 1 से 4 हो गया, बढ़ा कितना 3, मतलब कि 300% वो बढ़ जाएगा, 300% बढ़ जाएगा। अब कितना हो जाएगा तो 4 गुना, यानी 400% हो जाएगा, लेकिन बढ़ कितना जाएगा वो 300%। इस क्वेश्चन को मैं जब बना रहा था तो बहुत देर तक कंफ्यूजन हुआ कि यहाँ पे कहीं भी ऑप्शन में 400% नहीं दिख रहा है, 400% होना चाहिए, 400% होना चाहिए, मेरे माइंड में ऐसा चल रहा था। लेकिन क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ने में कितनी वृद्धि होगी, कितना हो जाएगा नहीं बोल रहा है वो, कितनी वृद्धि होगी, कितना इंक्रीज होगा। तो 1 से 4 बनने में कितना इंक्रीज हुआ, 3 इंक्रीज हुआ, मतलब 300% इंक्रीज हो गया। और कितना हो गया बोलता तो 400% हो जाता हो। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन को ऐसे ही लॉजिकली सॉल्व करना है। बहुत अच्छे क्वेश्चन में से एक है, इसको आप लोग ध्यान से समझेंगे, मेरे हर एक वर्ड्स को ध्यान से समझेंगे, क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। किसी बुक में देखेंगे तो फिर वही दिक्कत होगा कि एक्सप्लेनेशन नहीं समझ में आएगा। इसको आप ध्यान से देखिए, अब मैं जो वो बोला हुआ हूं उसको वर्ड टू वर्ड समझने का प्रयास कीजिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है, देखो यहीं पे बन जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो देख लेते हैं यहाँ पे क्या दिया हुआ है। यदि एक वृत्त की त्रिज्या 1 सेंटीमीटर बढ़ा दी जाए तो वृत्त की नई परिधि तथा नए व्यास का अनुपात क्या होगा। बहुत अच्छा प्रश्न है। If the radius of the circle is increased by 1 centimetre, बस 1 centimetre, then the ratio of the new circumference and the new diameter will be. देखो सीधा सीधा ऐसा लो, ये क्या दिया है, रेशियो बिटवीन किसके किसके बीच का रेशियो दिया, सरकमफरेंस, तो 2 पाई आर ऐसा, और दूसरा दिया हुआ है डायमीटर यानी कि 2r। इन दोनों के बीच का हमको क्या निकालना है, रेशियो निकालना है। लेकिन क्या कर रहा है वो, रेडियस को 1 सेंटीमीटर बढ़ा रहा है, 1 सेंटीमीटर बढ़ा रहा है, मतलब कि देखो 2 पाई ये r plus 1 हो जाएगा, होगा 1 सेंटीमीटर बढ़ा रहा है, ये क्या हो जाएगा 2r plus 1, ये ऐसा ब्रैकेट में क्योंकि वो बढ़ा रहा है, ठीक है, r plus 1, r को क्या कर रहा है वो r plus 1 कर रहा है। इन दोनों के बीच का रेशियो हमको निकालना है।
मजे की बात यह है r plus 1 r plus 1 दोनों साइड से कैंसिल, और 2 और 2 भी कैंसिल, ये पाई बाई 1 या पाई रेशियो 1 इसका आंसर आ जाएगा। देखो आंसर आया हुआ है पाई रेशियो 1, यही इसका आंसर। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपसे बनने चाहिए। नॉर्मल एरिया सरकमफरेंस निकालने आओ तो कोई भी बना लेता है, थोड़ा थोड़ा लॉजिकल जो क्वेश्चन है वो बनता है यदि एग्जाम में तो बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट बढ़ जाता है। एक भी ऐसा क्वेश्चन जो आपसे बन जाता है जो आप कभी उम्मीद नहीं करते हैं तो कॉन्फिडेंट बढ़ जाता है, और तय किए गए समय में ना बहुत ज्यादा समय लगा के कॉन्फिडेंट, तो ऐसा क्वेश्चन जो है बनने से एग्जाम में थोड़ा बाकी क्वेश्चन के लिए एनर्जी आ जाती है, तो ऐसा क्वेश्चन आपसे बनना चाहिए। चलिए दो क्वेश्चन और बना के देखते हैं, वो भी दिया हुआ है मेरे पास, अच्छा क्वेश्चन है, समझना है उसको ध्यान से। देखो यहां से मैं थोड़ा सा टाइप चेंज कर रहा हूं। यहां से हम लोग जो circle है और उसके बाद जो रेक्टेंगल स्क्वायर उसमें जो मिक्स्ड वाले क्वेश्चन है वैसा करना स्टार्ट करेंगे। इसके बाद वाला जो पार्ट रहेगा पूरा का पूरा ऐसे ही रहेगा। यहां से बस मैं दो क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन दूंगा कि कैसा वो स्टार्ट करना है, ठीक है। देखो यहाँ पे मैं लिखा हुआ ऑलरेडी मिक्स स्टार्ट करना है करके, ठीक है ना। चलिए 28 सेंटीमीटर, 28 सेंटीमीटर की भुजा वाले वर्ग के भीतर मतलब अंदर बनाए जा सकने वाले सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? What will be the area of the largest circle that can be created within a square of जो side of side 28 centimeter, square of side 28 centimeter। तो इस चीज को समझना है, बहुत अच्छा प्रश्न है क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस का एक बुक में मैं देखा हूं हर जगह ट्रिक दिया हुआ है। अब कभी circle अंदर है, कभी स्क्वायर अंदर है, कभी कुछ अंदर है, तो कैसे करोगे? उतना का ट्रिक याद करने में बहुत मुश्किल जाएगा। तो हम लोग उसका लॉजिक समझ लेते हैं, फिर कैसे भी कुछ भी रहे हमको बन जाएगा क्वेश्चन। लॉजिक ही समझना है, एक बार लॉजिक समझ गए किसी क्वेश्चन में कुछ नहीं है। क्या बोला हुआ है देखो, रेक्टेंगल सॉरी स्क्वायर है, उसके अंदर क्या है, एक पहले स्क्वायर बना लिए, चलिए स्क्वायर है, इसके अंदर circle है। देखो हो सकता है मैं ऊंचा नीचा हो जाए, लेकिन मैं समझाने की जो कोशिश कर रहा हूं उसको समझिए आप लोग। ये इसके अंदर है, ठीक। क्या बोल रहा है, तो ऐसे में ये क्या है, इसका 28 सेंटीमीटर है, ये 28 सेंटीमीटर। अब देखो ये 28 है तो ये पूरा चिपक के ऐसा रहेगा, तो ये भी 28 रहेगा, यहां से यहां पूरा का पूरा 28 रहेगा ना, सहमत हूं उस बात से, पूरा 28 रहेगा, इधर से भी वही 28 रहेगा। तो ये बीच का क्या हो जाएगा, मतलब इसका रेडियस कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा, यदि सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर। तो मतलब यही जो है उस स्क्वायर के अंदर लार्जेस्ट circle होगा, यही जो है उस स्क्वायर के अंदर लार्जेस्ट circle होगा, ठीक है। इसका एक बुक में बहुत सारा ट्रिक दिया हुआ है कि उसको ट्रिक को याद कर लो, ऐसा बोलता है तो ऐसे करना है, उसको क्यों याद करोगे जब इतना सिंपल है उसका लॉजिक। तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, ये हो जाएगा 22/7, रेडियस कितना बता रहा हूं मैं, 14 × 14, ठीक है। ये 2 टाइम्स कैंसिल हो गया, यहां से कितना हो जाएगा ये 44 × 14, 14 चौक 56, 14 चौक 56, 6 1 616 सेंटीमीटर ये हो जाएगा स्क्वायर, 616 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। इजी है ये तो, बहुत बार हम लोग कैलकुलेट करके ला चुके हैं, ठीक है ना। चलिए इस क्वेश्चन को आप समझ लिए। एक और ऐसे वाला देखते हैं, चलो ये दिया हुआ देखो, बहुत ध्यान से सुनना है। 120 सेंटीमीटर परिमाप वाले वर्ग के अंदर खींचे गए सबसे बड़े वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। अभी इसमें एक साइड दे दिया था, उसमें साइड नहीं दिया हुआ है। What will be the area of the largest circle that can be created inside a square of perimeter 120 centimeter? 120। तो देखो कैसे करना है इसको, कोई चेंजेस तो हुआ नहीं ना, ये ऐसा स्क्वायर है, उसके अंदर फिर से वही circle है, ठीक है, आड़ा तिरछा बनेगा, उसको मेंशन मत करना भाई। ये ऐसा, इसका क्या दिया हुआ है, 4a is equal to 120 ये दिया हुआ है, इसका पेरीमीटर दिया हुआ है। तो a कितना हो जाएगा यहां से, ये हो जाएगा 30 सेंटीमीटर। ये जो है एक साइड जो है 30 सेंटीमीटर हो गया। अब 30 सेंटीमीटर आ गया, मतलब यहां से यहां जो है 30 है, तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा 15, आधा हो जाएगा। अब इसका एरिया हमको निकालना है, कौन सी बड़ी बात है, ये है pi r square 22/7, radius कितना है 15 इंटू 15, ये हो जाएगा, इसका स्क्वायर होता है 225। और ऑप्शन में मैं देख लेता हूं, देखो इसका जो ऑप्शन जैसे दिया हुआ है मेरे पास जो बुक में था वो इसमें सीधा सीधा पाई लिया हुआ है, मतलब पाई के फॉर्मेट में था, तो इसका वैल्यू तो पाई ही ले लेते हैं, यहाँ भी पाई कर लेते हैं वापस इसको, ठीक है, ये पाई, तो 225 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। इसमें कोई चेंजेस वाली बात नहीं। हाँ भाई मान लो वो पॉइंट में रहता, मतलब पाई का वैल्यू को रखा हुआ होता तो हम लोग रख के सॉल्व कर लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसका। मेन तो आपको ये कॉन्सेप्ट को समझना है। यहां से हम लोग इन circle, सरकम circle, ये सब कॉन्सेप्ट को लेकर चलेंगे, ठीक है। अंतःवृत्त, परिवृत्त, हिंदी इंग्लिश दोनों में अच्छे से बताऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उसमें। आप लोग यहां से ये मानकर चलिए कि मिक्स्ड वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं, आगे आने वाले पार्ट्स में हम लोग ऐसे ही मिक्स्ड क्वेश्चन करेंगे और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सेगमेंट रहेगा। वैसे तो देखा जाए तो मेंसुरेशन 2D पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, उसको छोड़ना नहीं है। मैं पूरे एनर्जी, पूरे पूरे मेहनत के साथ आपको इसको बताने की कोशिश कर रहा हूं, आप लोग इसको समझिए। और वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने मिलता है तो वीडियो जरूर दोस्तों को शेयर कीजिए, उससे मुझे एनर्जी मिलता है और मैं नए वीडियो जारी रख सकता हूं बनाना। इतना तो मैं आपसे अपेक्षा रखता हूं, ठीक है। आप मेरे साथ बने रहिए। Thank you.